आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज मैं डायरेक्ट से इनडायरेक्ट ऐसे सेंटेंस कराने जा रहा हूँ जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर इंट्रोगेटिव सेंटेंस के रूप में रहते हैं और वे क्वेश्चन वर्ड से ही शुरू होते हैं। ठीक है, तो मैं पहले बता दूं आप लोगों को कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस क्वेश्चन वर्ड से शुरू होते हैं तो जब उनका हम इनडायरेक्ट करते हैं तो उनके बदले में जो कनेक्टिंग वर्ड के जगह पर if, weather या दैट का प्रयोग नहीं होता है। ठीक है, इसको हमेशा ध्यान रखेंगे कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस क्वेश्चन वर्ड यानी what, when, where, how से शुरू होते हैं तो इन्वर्टेड कॉमा के बाहर जो कनेक्टिंग वर्ड जो हम रखते हैं if, weather या दैट, वो इसमें इसके इनडायरेक्ट स्पीच में नहीं होगा। मैं एक एक करके समझाते जा रहा हूँ, आप समझने का प्रयास कीजिए। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ आप लोग ध्यान दीजिए पहले कि रिपोर्टिंग वर्ब जितना भी है, रिपोर्टिंग वर्ब जितना भी है यानी इन्वर्टेड कॉमा के बाहर में जितना भी रिपोर्टिंग वर्ब है सब पास्ट टेंस में है। ठीक है, पहले पहला बात ये नोट कर लीजिए कि इन्वर्टेड कॉमा के बाहर जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो सब पास्ट टेंस में है। तो यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में होता है तो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वाला जो टेंस होता है वो बदल जाता है। ठीक है, अच्छा अब देखते हैं कि कैसे बदलता है कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है और रिपोर्टिंग और रिपोर्टेड स्पीच के अंदर वाला टेंस यदि वो प्रेजेंट टेंस है तो हो जाएगा, यदि प्रेजेंट इंडिफिनिट है हो जाएगा पास्ट इंडिफिनिट। ठीक है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है हो जाएगा पास्ट कंटिन्यूअस, प्रेजेंट परफेक्ट है हो जाएगा पास्ट परफेक्ट, और जो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है वो हो जाता है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस। ठीक है, और यदि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर यदि, यदि कोई सेंटेंस पास्ट इंडिफिनिट है वो हो जाता है पास्ट परफेक्ट। और जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर यदि, यदि कोई सेंटेंस पास्ट कंटिन्यूअस में रहता है तो हो जाता है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस। ठीक है, मैं पिछले सारे जितने भी नियम हैं Change of tense, change of person या प्रोनाउन, है ना, या change of other other parts of speech, उन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए हमको किसी भी सेंटेंस का इनडायरेक्ट स्पीच करना होता है। इनडायरेक्ट स्पीच करने के पहले हमको सबसे प्रथम पर्सन को देखना पड़ेगा, पर्सन चेंज कैसे होता है वो समझना होगा, टेंस का भी चेंज पर ध्यान देना होगा, या changes of other parts of speech जो है उस पर भी ध्यान देना होगा। सारे पिछले नियमों को पालन करते हुए हम किसी भी सेंटेंस का इनडायरेक्ट स्पीच करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, अब आते हैं मुख्य बात पर। आंसर वन, जैसे कि आप देखिए नंबर वन में दिया हुआ है he said to me, he said to me. पहले बता दिए हैं कि यदि यदि इन्वर्टेड कॉमा के अंतर्गत यदि आपको इंट्रोगेटिव सेंटेंस रहता है तो ये जो सेड टू होता है, ध्यान रखिएगा, यदि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर यदि इंट्रोगेटिव सेंटेंस है तो जो रिपोर्टिंग वर्ब है उसको हम कर देते हैं आस्क्ड। तो यानी हो गया ये सेड टू हो गया आस्क्ड, तो क्या हो जाएगा ही आस्क्ड। ठीक है, और मी आ गया यहाँ पर। ठीक है, अब अब मी के बाद में इफ, वेदर या दैट का प्रयोग हम नहीं करेंगे तो क्या होगा, कुछ तो कनेक्टिंग वर्ड आना चाहिए, तो आना चाहिए, तो ये जो आपको वेयर है यही यहाँ पर कनेक्टिव वर्ड के जगह पर आ जाएगा। अच्छा, अब देखिए वेयर के बाद में बच गया do you, do you live. Do you live को हम क्या करेंगे, इसको पहले असर्टिव बदलेंगे। असर्टिव क्या होगा, यू लिव। तो यू लिव जो है प्रेजेंट टेंस है तो हो जाएगा पास्ट टेंस। ठीक है, अब हम देखेंगे कि यू किसके अनुसार बदलेगा, यू बदलेगा मी के अनुसार, तो यू बदलेगा मी के अनुसार, मी आपका फर्स्ट पर्सन है तो यू का भी आपका फर्स्ट पर्सन हो जाएगा यानी आई, और ये लिव जो है प्रेजेंट टेंस है हो जाएगा लिव्ड। ठीक है, दूसरा देखिए, दूसरा है शी सेड टू मी, पहले के अनुसार हम कर देंगे शी आस्क्ड मी। ठीक है, शी आस्क्ड मी। अब देखिए भीतर में क्या है, व्हाट है। ठीक है, तो व्हाट को हम पहले यहाँ ले आएंगे। व्हाट के बाद में बच गया do you want. Do you want जो है प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस है। ठीक है, तो अब इसको असर्टिव क्या होगा, असर्टिव होगा यू वांट, असर्टिव हुआ यू वांट। अब यू बदलेगा मी के अनुसार तो हो जाएगा आई, यू का आई हो गया और यू वांट जो हो जाएगा पास्ट, पा, माने पास्ट टेंस यानी पास्ट इंडिफिनिट हो जाएगा वांटेड।
तीसरा देखिए, तीसरा है I said to the little little boy. तो पहले हम ये सेड टू को कर देंगे आस्क्ड, लिखेंगे I asked the little boy. अच्छा, हमने लिख दिया I asked the little boy. अब इसके बाद देखिए ये वाई जो है कनेक्टिंग वर्ड की जगह पर आ जाएगा वाई। वाई के बाद में क्या बच गया, आर यू सैड। अब आर यू सैड को पहले हम एसर्टिव करेंगे। आर यू सैड जो है यह आपको इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, क्योंकि आर से, क्योंकि वर्ब से शुरू हो रहा है, ठीक है। तो आर यू सैड जो है इंट्रोगेटिव सेंटेंस है क्योंकि यह वर्ब से शुरू हो रहा है। तो यदि कोई भी सेंटेंस वर्ब से शुरू होता है तो होता है इंट्रोगेटिव सेंटेंस हो जाता है। तो ठीक है, तो आर यू सैड को हम इसको एसर्टिव कर देंगे, तो एसर्टिव क्या हो जाएगा, यू आर सैड। अब यू आर सैड जब हो गया, एसर्टिव हो गया, तो यू बदलेगा लिटिल बॉय के अनुसार। तो लिटिल बॉय आपका थर्ड पर्सन है तो हो जाएगा ही होगा। अच्छा, ये जो यू जो है बदलेगा लिटिल बॉय के, लिटिल बॉय के अनुसार, लिटिल बॉय थर्ड पर्सन है तो हो जाएगा यहाँ पर ही। अब बच गया, हो गया क्या, क्या बनाते हैं हम, you are, you are sad. तो अब ए आर जो है वाज हो गया और इसके बाद में सैड, तो क्या हो गया, I asked the little boy why he was sad. ठीक है, अब आगे देखिए, अब देखिए नंबर चार, नंबर चार है she said, she said what were you doing. चूँकि यहाँ पर इन्वर्टेड कमा के अंतर्गत यहाँ पर यू है, यू है तो यू बदलेगा बाहर के ऑब्जेक्ट के अनुसार। तो यहाँ ऑब्जेक्ट नहीं है तो हमको एक ऑब्जेक्ट रख लेना होगा अपने मन से। तो क्या हो जाएगा, शी आस्क्ड मी। ठीक है, अच्छा मी हमको इसलिए रखना पड़ा ऑब्जेक्ट की जगह पर क्योंकि इन्वर्टेड कमा के अंदर में यू है, यू है तो यू, यू जो बदलता है वो ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा, इसलिए हमको मी रखना पड़ा, पड़ा। अब देखिए, तो अब ये व्हाट यहाँ पर आ गया, पहले ही बता दिए हैं कि जो क्वेश्चन वर्ड रहता है कनेक्टिंग वर्ड, कनेक्टिंग वर्ड के जगह पर आ जाता है। तो व्हाट, और व्हाट के बाद में क्या बच गया, were you doing, were you doing. तो वेयर you doing जो है इंटरोगेटिव सेंटेंस है, क्योंकि वर्ब से शुरू हुआ है, वेयर शुरू हुआ है। अब इसको पहले असर्टिव करेंगे, असर्टिव करने के बाद ही तब उसका इनडायरेक्ट करेंगे। तो देखिए, तो वेयर you doing का असर्टिव हो जाएगा you were doing, ठीक है, you were doing. अब you were doing को ही हम इंडायरेक्ट करेंगे, तो यू बदलेगा मी के अनुसार, तो हो जाएगा आई। अच्छा, पहले मैं आप लोगों को बता दिया हूँ कि यदि वेयर, यदि इन्वर्टेड कमा के अंदर अंतर्गत वेयर या वाज आता है तो उसके बदले में हैड बीन लिखा जाएगा। यदि इन्वर्टेड कमा के अंतर्गत क्वेश्चन की जगह पर यदि आपको वेयर है या वाज है तो जब उसका हम इनडायरेक्ट करेंगे तो वेयर और वाज के बदले में हम इनडायरेक्ट स्पीच में हैड बीन लिखेंगे। तो चूँकि यहाँ पर you were doing है तो यू बदल गया, मी के अनुसार तो आई हो गया और वेयर हो जाएगा हैड बीन, वेयर के बदले में हो गया हैड बीन, और हैड बीन के बाद में जो बाकी है जोड़ दीजिए डूइंग। मैं पहले बता दिया हूँ आप लोगों को, टेंस बदलता है वर्ब का। पार्ट्स ऑफ स्पीच आठ होते हैं जिसमें एक वर्ब होता है, तो टेंस बदलता है वर्ब का और किसी दूसरे किसी पार्ट्स ऑफ स्पीच का वर्ब टेंस नहीं बदलता है। अब आइए पाँच, फाइव देखिए, शी सेड टू मी, पहले इसको कर लीजिए, she asked me, said to को आस्क कर, कर, कर देंगे, asked me, she asked me. अब व्हाट को पहले यहाँ ले आइए, सीधे यहाँ उतारिए। व्हाट के बाद में सोचिए क्या है, can you do for me, can you do for me. अब इसको हम असर्टिव कर देंगे। असर्टिव कैसे करेंगे, यू को पहले कर देंगे, ठीक है ना, तो हो जाएगा you can do for me, ठीक है। यू को हम पहले कर देंगे, कैन को बाद में कर देंगे, हो जाएगा असर्टिव सेंटेंस, तो हो जाएगा you can do for me. अब you can do for me का ही हमको इनडायरेक्ट करना है, तो यू बदलेगा मी के अनुसार तो आई हो जाएगा, ठीक है। और कैन जो है चूँकि ये आपका प्रेजेंट टेंस है, हो जाएगा could, I could, ठीक है। What I could for, uh, do for me, ये मी जो है मी ये जो है आपका फर्स्ट पर्सन का ऑब्जेक्टिव केस है, ठीक है। फर्स्ट पर्सन I होता है, आई का ऑब्जेक्टिव केस मी होता है, तो मी बदलेगा आपको सी के अनुसार, ठीक है ना। मी चूंकि यहाँ पर ऑब्जेक्टिव केस में है तो मी, मी जो है बदलेगा सी के अनुसार। तो सी का, सी का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, आई का ऑब्जेक्टिव केस मी होता है, तो हमको मी, मी बदलेगा सी के अनुसार। तो सी का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, हर। तो क्या हो जाएगा, I could do for her, ठीक है। अब आगे देखिए six, she said to me, तो पहले इसको आप लिख दीजिए शी आस्क्ड मी। अब शी आस्क्ड मी, अब हु को पहले यहाँ ले आइए, हु, हु के बाद में क्या बच गया, आर यू। आर यू जो है एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, तो पहले इसको हम एसर्टिव करेंगे। एसर्टिव कैसे करेंगे, यू को पहले ले आएंगे, आर को पहले कर देंगे तो हो जाएगा you are. You को पहले कर देंगे, आर को बाद में कर देंगे तो हो जाएगा एसर्टिव। अभी ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, है ना, लेकिन जब इसको एसर्टिव करेंगे तो यू को पहले ले आएंगे और आर को बाद में कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, you are. अब you are का हमको करना है इनडायरेक्ट स्पीच, तो यू, यू बदलेगा इसके अनुसार तो हो जाएगा आई, और आर का हो जाएगा वाज, who I was, ठीक है। यू बदल गया you are, तो यू बदलेगा मी के अनुसार तो हो जाएगा आई और आर का वाज। अब देखिए इसके बाद अब आइए सेवन, सेवन देखिए, सेवन में है she said, she said, she said जो है सेट का कोई यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं है, ऑब्जेक्ट नहीं है और तो यदि ऑब्जेक्ट भी नहीं है और इन्वर्टेड कमा के अंदर कोई यू भी नहीं है, तो इसलिए हम सी सेट ही लिखेंगे, सेट नहीं, सेट को आस्क्ड कर देंगे, सी आस्क्ड, ठीक है, she, she asked, she asked हो गया। आइए हु को सीधे नीचे यहाँ पर नीचे ले आइए, बच गया went there, who went there. ध्यान दीजिए यहाँ पर वेंट जो है आपको we to है, वेंट जो है we to है, we to होता है पास्ट इंडेफिनिट। किसी भी, किसी भी आपका वर्ब का जब we to होता है वो होता है पास्ट इंडेफिनिट। तो जब ये पास्ट इंडेफिनिट है, who went there, who went there, तो हु तो यहाँ आ गया और वेंट there, went there, तो ये पास्ट इंडेफिनिट है। तो यदि इन्वर्टेड कमा के अंदर यदि कोई पास्ट इंडेफिनिट होता है वो वो जब वो, वो बदल करके हो जाता है पास्ट परफेक्ट। और पास्ट परफेक्ट जब होता है तो पास्ट परफेक्ट का स्ट्रक्चर क्या होता है, सब्जेक्ट और हैड और we three. ठीक है, तो हो जाएगा who had gone there, हो गया आपका, हो जाएगा she asked, she asked who had gone there. Who had gone कैसे हो गया, ये वेंट जो है ये आपका we to है और we to जो होता है पास्ट इंडिफिनिट होता है, तो पास्ट इंडिफिनिट बदल करके हो जाता है पास्ट परफेक्ट। और जब पास्ट परफेक्ट होता है तो उसमें हैड लगता है और we three लगता है, तो हो गया who had gone there. अब आइए एट, एट देखिए, ही आस्क्ड, ही आस्क्ड, तो ही आस्क्ड जो है यहाँ भी कोई ऑब्जेक्ट नहीं है और भीतर में भी इन्वर्टर कमा के अंदर कोई सेकेंड पर्सन नहीं है, इसलिए हम इसको आस्क्ड, आस्क्ड रखेंगे। तो लिख देंगे ही आस्क्ड, ही आस्क्ड। अब देखिए ही आस्क्ड हो गया, ये व्हाट को नीचे ले आइए कनेक्टिंग वर्ड के जगह पर, तो हो गया he asked what. What happened, देखिए हैपेंड जो है हैपेंड, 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 हैपेंड जो है आपको we to है और we to आता है पास्ट इंडिफिनिट में, तो जो पास्ट इंडिफिनिट टेंस होता है वो क्या हो जाता है, पास्ट परफेक्ट। जब पास्ट परफेक्ट होगा तो क्या होगा, हैड लगेगा और we three लगेगा, तो क्या क्या लगेगा यहाँ पर, what had happened. ठीक है, he asked what had happened. अब आइए देखिए नाइन कैसे बनता है। नाइन देखिए, नाइन है he said which class do you read in, है ना। Which class do you read in का मतलब होता है तुम किस क्लास में पढ़ते हो। क्वेश्चन है which class do you read in, तुम किस क्लास में पढ़ते हो। पहले he said को पहले लिखिए ही आस्क्ड। ठीक है, पहले बता दिए हैं कि यदि इंट्रोगेटिव सेंटेंस का इनडायरेक्ट करना होता है तो रिपोर्टिंग वर्ब जो बाहर में होता है उसको हम बदल देते हैं आस्क्ड में। ठीक है, टोल्ड या इट इसमें कुछ नहीं बदलते हैं, लिख-, सीधे लिखते हैं आस्क्ड। तो ही आस्क्ड, ही आस्क के बाद में क्या लिया हुआ है, which class do you read in, तो व्हिच को पहले यहाँ ले आइए। ठीक है, which class अब देखिए विच के बाद में क्या बच गया, विच क्लास, क्लास लिख लीजिए पहले, विच क्लास। अब इसके बाद में अब क्या बच गया, डू यू रीड इन। तो डू यू रीड इन जो है इसको आप असर्टिव बनाइए। असर्टिव कैसे बनाएंगे, यू, यू रीड इन, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, which class do you read in. तो यहाँ पर देखिए, ध्यान दीजिए, यहाँ पर आपको a present in present, present tense है और प्रेजेंट का क्या है, इनडिफिनिट है। तो प्रेजेंट इंडिफिनिट जो है वो क्या हो जाएगा, पास्ट इंडिफिनिट, ठीक है। Which class you read, इसको छोड़ दीजिए। नाइन, तो ही क्या हो जाएगा, he asked which class I read in, which class. अब ये यू का आई हो जाएगा, मी के अनुसार बदलेगा तो हो जाएगा आई रीड इन, ठीक है। अब देखिए टेन, लास्ट टेन है, he said to me, said to को कर दीजिए asked, he asked me, why को पहले यहाँ ले आइए, वाई, बाकी बच गया do you vex me. Do you vex me जो है ये आपका प्रेजेंट इंडिफिनिट है, ठीक है। डू यू वेक्स मी, तो ये प्रेजेंट इंडिफिनिट है। प्रेजेंट इंडिफिनिट से क्या हो जाएगा, पास्ट इंडिफिनिट हो जाएगा। पास्ट इंडिफिनिट क्या होता है, वाज वेयर लगता है, तो आप बना देंगे, तो बनाएंगे आपको यू वेक्स मी, तो यू वेक्स मी, यू बदलेगा मी के अनुसार, तो वाई आई और वेक्स जो हो जाएगा वेक्स्ड हो जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, और मी बदलेगा, मी बदलेगा, मी आपका ऑब्जेक्टिव केस है, आई का ऑब्जेक्टिव केस होता है मी, तो यहाँ पर मी बदलेगा ही के अनुसार, तो ही का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, him. Why I vexed him. बस आज का क्लास बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।